मित्रों नमस्कार। Legal awareness programme layman to lawman. मित्रों, property खरीदना और बेचना बहुत ही आनंद का विषय होता है। property फ़ायदे में ही बेची जाती है और जो फ़ायदा होता है वो सबको दिखता है। ऐसा नहीं कि सबको दिखता है, सरकार को नहीं दिखता, सरकार को भी फ़ायदा दिखता है आपका कि भाई सरकार, सरकार कहती है मैं भी तो हूँ ना, मेरा हिस्सा कहाँ है फ़ायदे में। तो देखिए फ़ायदे में हिस्सा है तो वो कहेंगे हाँ भाई हमने बेचा है, फ़ायदा मिला है तो फ़ायदे में आपको हिस्सा मिलेगा, कोई छोटा मोटा टैक्स बनेगा वो टैक्स दिया जाएगा। यही गलती हो जाती है। और वो गलती क्या हो जाती है, क्योंकि ये जो फ़ायदे में से property को बेचने में जो फ़ायदा मिलता है और उस फ़ायदे में से जो टैक्स है वो छोटा मोटा नहीं होता, वो बड़ा होता है। जान लीजिए property बेचने से जो फ़ायदा होता है, देखिए एग्जाम्पल के लिए समझ लीजिए कि एक property आपने कभी खरीदी और उस property को अब बेच रहे हैं, तो बेच रहे हैं तो पुराने जितने में खरीदी थी उससे फ़ायदा लेकर के बेच रहे हैं। तो फ़ायदा जो निकाल लिया आपने कि कितने का प्रॉफिट हुआ इस property को बेचने से, उस बेचने पे जो धनराशि आई उस पर टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। और वो प्रॉफिट में से, मतलब आप बात क्लियर हो रही है कि अगर कोई धनराशि, मैं एग्जाम्पल से भी आपको आगे बताऊंगा कि अगर कोई property हमने पहले खरीदी थी और उसको अब बेच रहे हैं तो जितने रुपए में बेच रहे हैं और जितने में खरीदी थी उसमें से उसको लेस कर देंगे तो प्रॉफिट आ जाएगा। और ये प्रॉफिट जो है वो क्या कहलाएगा, इसी प्रॉफिट पे टैक्स देना है। अब क्योंकि property क्या है, capital है, capital है तो capital पे जो गेन किया उसको क्या कहेंगे, capital gain, और उस पर जो टैक्स बनता है तो उसको कहते हैं capital gain टैक्स। तो आज का वीडियो जो है वो capital gain टैक्स पर है। आपने ये नाम तो सुना होगा कि capital gain टैक्स, हाँ हाँ बिल्कुल सुना है, लेकिन क्यों लिया जाता है, कैसे लिया जाता है और उसकी देखिए बारीकियां क्या हैं। ये बारीकियां अगर आपने समझ ली, क्योंकि आज नहीं तो कल आपके द्वारा या आपके परिवार के सदस्यों के द्वारा या आपके दोस्तों के द्वारा या रिश्तेदारों के द्वारा किसी की ना किसी के रूप में property खरीदने का और ख़रीदने का, बेचने का ये काम होता है। लेकिन ये जो मैं बता रहा हूँ बहुत ही बेसिक और बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी है, जिसका होना आपके, जिसके, जिसके बारे में जानकारी आपको होना बहुत ज़रूरी है। मित्रों बहुत साधारण तरीके से मैं आपको बता देता हूँ कि ये capital gain, अब देखिए capital gain टैक्स ये बात है, तो capital जो थी हमारी property है वो capital है, और उस पर जो हमने गेन किया जितने में खरीदी थी और उस पर अब जो बेच रहे हैं तो इसको कितने का फ़ायदा हुआ, उस फ़ायदे पे जो टैक्स देते हैं उसको हम capital gain टैक्स कहते हैं। अब ये वाली बात तो क्लियर हो गई। अब क्वेश्चन ये उठा कि capital gain टैक्स कितना होगा, कितना परसेंट होगा। तो इसके लिए हम पे पहले ये देखना पड़ेगा कि capital gain जो टैक्स है ये दो तरीके का होता है। एक तो होगा लॉन्ग टर्म capital gain tax और दूसरा है short term capital gain tax. तो देखिए लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म, अब हम इसको भी देखिए समझा देते हैं आपको। एक कोई property किसी आदमी ने खरीदी, आगे एग्जाम्पल से भी बताऊंगा, तो उस property को उसने अपने पास कितने समय तक रखा, ये देखिए आप पहले कितने समय तक रखा। अगर दो साल मतलब चौबीस महीने तक रखा और उसके बाद बेच रहा है, दो साल के बाद बेच रहा है, तो उसका जो फायदा होगा उसको हम लॉन्ग टर्म capital gain के अंतर्गत आएगा, लॉन्ग टर्म capital gain. लेकिन अगर किसी ने property खरीदी और वो दो साल से पहले ही फायदा मिलने लगा या कोई मजबूरी है जैसा भी है, दो साल चौबीस महीने मतलब से होने से पहले ही वो बेच देता है, तो उसको जो भी प्रॉफिट होगा वो शॉर्ट टर्म capital gain की श्रेणी में आएगा। तो अब ये वाली बात भी क्लियर हो गई। लेकिन अब एक नया क्वेश्चन आया, वो क्या कि लॉन्ग टर्म अगर मैटर है, जो कि अधिकांशतः होता है क्योंकि कोई भी property खरीदता है तो दो साल तो रखता ही है, खरीदने वरीदने की बातचीत में ही दो साल निकल जाते हैं। लेकिन अगर दो साल पार हो गए तो वो लॉन्ग टर्म capital gain की कैटेगरी में आ गया। अब क्वेश्चन उठता है कि उस पर टैक्स कितना लगेगा। तो लॉन्ग टर्म capital gain का एक फ्लैट रेट है टैक्स का बीस परसेंट। देखिए आप चौंक गए ना, बीस परसेंट। आप उदाहरण से भी मैं बताऊंगा। और शॉर्ट टर्म का क्या है? शॉर्ट टर्म का यह है कि जो आ, जिस जो उसका ऑनर है, जिसने बेची है, वो incometax के जिस भी स्लैब में आता है, अगर वो पाँच परसेंट के में आता है या बीस परसेंट में आता है या तीस परसेंट में आता है, जिस परसेंट के स्लैब incometax के स्लैब में आता है उतना ही उस पर वो, वो इसका capital gain tax लगेगा शॉर्ट टर्म में। अब हम ले लेते हैं एक एग्जाम्पल। एक देखिए, मान लीजिए कि एक जुलाई दो हज़ार बीस को रेजिडेंशियल property खरीदी गई और कितने में खरीदी गई? पचास लाख रुपए में। पचास लाख रुपए में आप देखिए तारीख नोट कर लीजिए, एक जुलाई दो हज़ार बीस को, ये एग्जाम्पल है। और उसने नवंबर दो हज़ार तेईस में ये property बेच दी। कितने में बेची? एक करोड़ रुपए में। तो कितना समय हो गया? क्योंकि property अपने पास कितने समय रही? ये रही तीन वर्ष तीन महीने, चौबीस महीने से ज़्यादा रही। तो इसके लिए कौन सा कैटेगरी में चला गया ये capital gain? लॉन्ग टर्म में चला गया। तो जब लॉन्ग टर्म में चला गया तो इस पर कितना परसेंट फ्लैट रेट है? यह है बीस परसेंट। तो फायदा कितने का हुआ था इसमें? क्योंकि पचास लाख की खरीदी थी और एक करोड़ की बेची, तो एक करोड़ में से पचास को हमने लेस कर दिया तो पचास लाख रुपए का फायदा आ गया। तो पचास लाख रुपए पर बीस परसेंट टैक्स कितना बन गया? ये टैक्स बन गया आपका दस लाख रुपए। ये दस लाख रुपए का capital gain tax देना पड़ेगा। अब देखिए चौंक गए कि दस लाख रुपए का टैक्स। जी हाँ, सरकार कहती है फायदा ले रहे हो ना तो हमें भी तो दो, हमारा हिस्सा भी होना चाहिए। तो भाई बीस परसेंट का टैक्स बन गया। ये क्वेश्चन बड़ा बड़ा आ गया। अब आपको ये नहीं पता था, ये सावधानी नहीं कि भाई इसको, ये तो बहुत बड़ा अमाउंट सामने आ रहा है, लेकिन अभी आगे आप और चलिए और सुनिए, तो आप क्वेश्चन ये उठता है कि इस टैक्स को बचाएं कैसे। तो इसको बचाने के दो तरीके हैं मित्रों, हम एक एक करके आपको बताते हैं। पहला तरीका क्या है? पहला तरीका ये है कि उस property को बेचने के से जो फ़ायदा हुआ, जो प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट आपने निकाल रखा है, 50 लाख की खरीदी थी, 1 करोड़ की बेची, तो हमको प्रॉफिट हुआ 50 लाख। ये एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल की फिगर है। आपका केस में जो भी हो, पुरानी जो property खरीदी थी उसकी रजिस्ट्री निकाल ली जाएगी और उसमें लिखा होगा कि कितने रुपए की खरीदी है, और अब जो बेची है इसकी भी रजिस्ट्री देख लीजिए, इसकी भी सेल डीड देख लीजिए, तो इन दोनों में वैल्यू बिल्कुल साफ-साफ नज़र आ जाएगी। तो बेचने वाली वैल्यू से परचेज वाली वैल्यू को अगर लेस कर देंगे तो ये प्रॉफिट आ जाएगा। अब हमने जो फिगर ली हुई है वो 50 लाख की खरीदी थी और 1 करोड़ की बेची, तो 50 लाख का फ़ायदा हो गया। तो इस फिगर को अगर हम ये रखते हैं तो 50 लाख पर हमने ये भी बता दिया कि 10 लाख रुपए का टैक्स होगा। तो अगर ये आदमी जिसने कि ये बेचा है वो 50 लाख रुपए की जो फ़ायदे की फिगर है, तो वो 50 लाख रुपए की एक नई रेजिडेंशियल property खरीद ले। पहली बात तो ये आ गई। पहले कैसे बचाएं इसको, तो बचाने का तरीका देखिए समझ में आ गया, फिर से बता देता हूँ। जितने रुपए का फ़ायदा हुआ उतने रुपए की कोई नई property जो कि रहने वाली हो, कंप्लीट हो, तैयार हो, ऐसी property खरीद लें। रहने का मतलब ये नहीं कि रेडी टू मूव, मतलब ये कि बनी हुई property, है, चाहे वो पुरानी हो या नहीं हो, तो वो खरीद ले उतने ही रुपए की। और वो इसका मतलब ये जितना फ़ायदा हुआ था उस फ़ायदे से एक नई property खरीद ली, तो एक तरह से capital गेन नहीं देना पड़ेगा। अब इसके लिए यह है कि समय कितना मिलेगा। भाई अब देखिए नया क्वेश्चन, क्वेश्चन के अंदर से क्वेश्चन निकलते हैं और वही मैं बताता हूँ आपको। नई क्वेरी ये आएगी कि साहब ये तो ठीक है आपने बता दिया बचने के लिए ले लें, लेकिन कितना समय मिलेगा। तो देखिए इसके लिए मिलेगा, property को खरीदने के लिए मिलता है, दिया गया है समय 3 वर्ष। incometax एक्ट के सेक्शन 54 में ये व्यवस्था की गई है और उसमें क्या बताया गया है कि अगर आपने कोई पुरानी property बेची है और उस पर जो मुनाफा लिया है, प्रॉफिट लिया है, फ़ायदा लिया है, उस फ़ायदे की अमाउंट के बराबर उस फ़ायदे से आप नई property आपने खरीद ली, तो वो कब कितने समय के अंदर खरीदनी है उसके लिए दिया गया है 3 वर्ष। लेकिन ऐसा 3 वर्ष नहीं कि आज उसने उन्होंने नवंबर 23 में बेची तो अब 3 वर्ष। इसके लिए एक स्पेशल बात करी गई है कि अगर वो property बनी हुई है, तैयार है, चाहे वो नई पुरानी कैसी भी हो, तो वो property रहने वाली, वो property के लिए जिस तारीख को उसने पुरानी property बेची है उससे 1 साल पुराना पहले तक और 2 साल आगे तक। इसका मतलब ये है कि अगर किसी ने नवंबर 2023 में property बेची और 50 लाख रुपए का फ़ायदा हुआ तो उसको 1 साल मतलब नवंबर 2022 से दो, 2023 के बीच में उसने बेचने से पहले भी अगर कोई property खरीद ली है वो भी इसी फ़ायदे से एडजस्ट की जा सकती है।
बात समझ में आ गई? अब और दो, जिस तारीख को नवंबर 23 में इन्होंने बेची थी तो इसके दो साल के बाद तक भी खरीदी जा सकती है। कुल मिला के तीन साल, लेकिन एक साल खरीदने की तारीख से तो बेचा है, बेचने की तारीख से एक साल पहले और दो साल बाद, कुल मिला के तीन साल का टाइम है। इसमें वो अगर उतने ही फ़ायदे के अमाउंट से के बराबर अगर property खरीद लेते हैं तो ये capital gain tax जो है फ्री हो जाएगा, इसे नहीं लगेगा। बात बहुत तरीके से हो गई। लेकिन अभी इसमें एक बात और क्लियर कर दूं मैं आपको कि अगर किसी ने 50 लाख का फ़ायदा लिया लेकिन नई property खरीदी 10 की, तो 10 तो, तो उसको 60 में खरीद ली, हाँ 50 एडजस्ट हो गया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर उसने नई property 40 की खरीदी तो फ़ायदा तो हुआ था 50 का, तो 10 जो बचा हुआ है उस पर 20% के हिसाब से capital gain देना होगा। अब आते हैं नेक्स्ट पे। दूसरा तरीका कि अगर वो property प्लॉट है उस पर बनवाया, उन्होंने कहा अब मुझे जो फ़ायदा हुआ है 50 लाख का खरीदा था, 1 करोड़ का बेचा, 50 लाख का फ़ायदा हुआ, तो ये जो 50 लाख का फ़ायदा हुआ इससे मैं कंस्ट्रक्शन करवाऊंगा अपनी बिल्डिंग का, तो ठीक है, कंस्ट्रक्शन कराने के लिए भी इसमें capital gain की छूट मिल जाती है। लेकिन इसमें कितना टाइम मिलेगा? इसके लिए जिस तारीख को आपने सेल करी है उससे 3 साल का समय मिलेगा, एक मुश्त पूरा। उसके बाद उस तारीख से नवंबर 2023 में अगर किसी ने बेच, बेचा है और फ़ायदा लिया है तो उसको 3 साल नवंबर 2023 26 तक का समय मिल जाएगा। अब देखिए ये जो क्वेरीज हैं इनको मैंने क्वेश्चन आंसर में लिया है। अब नया क्वेश्चन क्या आता है कि सेल से प्राप्त सारी धनराशि ही कहीं खर्च करनी होगी? हाँ, केवल capital gain अकाउंट। अब देखिए सेल से प्राप्त सारी धनराशि, क्वेश्चन समझ लीजिए, तो सेल से प्राप्त सारी धनराशि 1 करोड़ की थी, तो क्या हमें 1 करोड़ खर्च करना होगा? नहीं, आपने से जो 1 करोड़ रुपए मिला है अपनी property बेचने में, उसमें से वो घटाना भी तो होगा। जब property आपने खरीदी थी पहले तो वो खरीदी थी 50 लाख की, तो 50 लाख घटा दिया तो बचा कितना? 50 लाख। तो ये जो 50 लाख बचा, मतलब प्रॉफिट जितना आया वो प्रॉफिट ही हमको आगे कहीं खर्च करना है नई property में। अब नया क्वेश्चन देखिए कि कितने मकान ले सकते हैं या कितने मकान खरीद सकते हैं। भाई इंपॉर्टेंट बात है कि आपने वो जो 50 लाख रुपए का फ़ायदा लिया उसमें कितने मकान ले सकते हैं। कोई 10-10 लाख रुपए के मकान है तो भाई चलो 5 ले लें, नहीं, उसके लिए भी एक नियम है, वो नियम भी हम बता देते हैं, बहुत साधारण तरह। अगर वो प्रॉफिट आपका 2 करोड़ रुपए से ज़्यादा का है तब तो आप एक ही मकान ले सकते हैं, और अगर वो प्रॉफिट 2 करोड़ रुपए से कम का है, मतलब जैसे 50 लाख है तो 2 करोड़ से कम ही है, तो अधिकतम 2 मकान ले सकते हैं। ये 2 मकान कैसे होंगे? आप 2 फ्लैट भी ले सकते हैं, एक फ्लैट ले सकते हैं और एक फ्लैट बनवा सकते हैं, दोनों फ्लैट बनवा सकते हैं या दोनों फ्लैट ले सकते हैं, ये भी हो सकता है। इसकी बात, ये भी वाली बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सेल ट्रांसफर की डेट से 2 वर्ष या 3 वर्ष जैसा भी है तक समय सेल से जो प्राप्त पैसा है वो कहाँ रखा जाएगा? अब ये भी बहुत ही बड़ी बात हो गई। देखिए, हम, हमने मकान बेचा है, आप ये सोच रहे होंगे हमने मकान बेचा है, हमारा पैसा हो गया, अब हम कहीं भी रखें, घर में रखें, खाते में रखें, खा, चल ठीक है भाई हम bank में रखेंगे। जी नहीं, इसके लिए भी एक नियम है और ये जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है कि जब आपने फॉर एग्जाम्पल जो मैंने ले रखा है कि एक property जो आपके पास पुरानी थी पचास लाख की खरीदी हुई, उस एक करोड़ में बेचा, पचास लाख रुपए का जो फ़ायदा हुआ, तो इस फ़ायदे को पचास लाख को आपको अपने पास नहीं रखना है। तो कहाँ रखना है भाई? ये रखना है नेशनलाइज bank में स्पेशल अकाउंट खोला जाएगा। वो अकाउंट क्या कहलाएगा? Capital gain account scheme, short में कहते हैं सी जी ए एस। इसकी व्यवस्था कहाँ की गई है? इनकम टैक्स एक्ट में इसके लिए भी व्यवस्था बहुत साफ की गई है, जिसको मैं अभी आगे बताऊंगा। तो देखिए, ये बात क्लियर हो गई कि आपने जब property बेची तो उससे जो फ़ायदा मिला, मुनाफा, टोटल वैल्यू नहीं, जो फ़ायदा मिला उस फ़ायदे को आपको अपने किसी bank अकाउंट में ना रख करके नेशनल bank में एक स्पेशल अकाउंट खोलना पड़ेगा और वो अकाउंट का नाम होगा capital gain account scheme, C G A S इसको कहते हैं। इसमें ये पैसा रखा जाएगा। अब क्वेश्चन क्या आया नया कि ये जो सी जी ए एस अकाउंट है कब तक खुल जाना चाहिए? जैसे ही आपने बेचा उसी समय खुलवाना चाहिए? नहीं, इसके लिए इसका आंसर ये है कि सेल ट्रांसफ़र की डेट जो भी आपने बेचा है, जिस तारीख को आपने सेल करी है, उस तारीख से आईटीआर जो नेक्स्ट भरा जाएगा, incometaxreturns, उसके डेट या इकतीस जुलाई जो आगे आएगी वो जो भी पहले हो, तब तक आपको ये अकाउंट खोलकर ये पैसा उसमें जमा कर देना चाहिए। और तीन साल में आप बनवाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए आगे क्वेश्चन, क्या सी जी ए एस अकाउंट से पैसा कभी भी निकाला जा सकता है? नहीं नहीं, निकाल तो सकते हैं, लेकिन उसका पर्पस वही होगा कि हम मकान बनवा रहे हैं या मकान खरीद रहे हैं। तो सीधे मकान जो नेक्स्ट खरीदेंगे property टैक्स बचाने के लिए, उसका पेमेंट आपके इसी अकाउंट से ही होगा। नई property को खरीदने या बेचने के लिए जो पेमेंट होगा वो इसी से होगा। अब देखिए नया क्वेश्चन क्या आ गया। नया क्वेश्चन आया कि क्या न्यू property बेची भी जा सकती है? ठीक है भाई, आपने टैक्स बचाने के लिए एक नई फ्लैट ले ली और टैक्स बच गया, बात खत्म हो गई, अब उस property को भी बेच दिया। इसमें भी बहुत ध्यान देने वाली बात है। इसके जो टैक्स capital गेन को बचाने के लिए जो आप दूसरी property लेंगे, नई property ली, उसको आप तीन साल पूरा होने से पहले नहीं बेच सकते। और अगर आपने तीन साल पहले पूरा होने से पहले बेच दी तो इसका मतलब है जो आपने जो capital गेन टैक्स की जो छूट ली थी वो आपको दोबारा से टैक्स देना पड़ेगा, वो छूट खत्म हो जाएगी। ये भी बात बड़ी इंपॉर्टेंट हो गई। अब देखिए, ये तो property के माध्यम से capital गेन को कैसे बचाया जाए। अब दूसरा तरीका बचाने का क्या है? दूसरा तरीका यह है कि capitalgain bonds खरीद लिए जाए। तो बॉन्ड्स के की क्या है, इसके बारे में जानकारी ले लीजिए। incometax एक्ट के सेक्शन 54 ईसी में ये बताया गया है कि अगर कोई आदमी जिसने कि अपनी property बेची है और जो फ़ायदा लिया है वो फ़ायदे की धनराशि से बॉन्ड खरीद लेता है। वो बॉन्ड कौन से होते हैं, पहले मैं तीन तरह के बॉन्ड हैं मैं बता देता हूँ। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन, दूसरा बॉन्ड है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और तीसरा है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन। ये इनसे संबंधित जो बॉन्ड हैं, ये जो बॉन्ड हैं तीन में से, ये अगर ले लेते हैं फ़ायदे की धनराशि से तो आपका टैक्स बच सकता है। अब देखिए आगे क्वेश्चन सुनिए कि बॉन्ड खरीदने की अधिकतम लिमिट कितनी है। तो भाई अगर हमको capital गेन से 60 लाख रुपए का फ़ायदा हो गया या एक करोड़ का फ़ायदा हो गया तो एक करोड़ के बॉन्ड खरीद लें? नहीं नहीं, इसकी एक लिमिट है और वो लिमिट है 50 लाख। तो अगर 50 लाख तक का capital गेन बन रहा है तो 50 लाख रुपए के जो फ़ायदा हुआ है, फ़ायदा जो हुआ है उस फ़ायदे की धनराशि का आप बॉन्ड खरीद लीजिए और बॉन्ड खरीद करके रख लीजिए पाँच साल के लिए। बाद जब वो बॉन्ड मैच्योर होगा तो आपका capital गेन से आपको छूट मिलेगी, आपका capital गेन नहीं लगेगा। अब देखिए आगे क्या कहते हैं, उदाहरण दे देते हैं। यदि capital गेन 60 लाख रुपए का बनता है और 50 लाख के बॉन्ड आपने खरीद लिए तो बचे हुए जो 10 लाख रुपए हैं इस पर आपको 20% के हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा और 50 लाख आपके टैक्स फ्री हो जाएंगे। फिर नया क्वेश्चन आया देखिए कि बॉन्ड का लॉक इन पीरियड कितना है। देखिए मैंने बताया था लॉक इन पीरियड पाँच साल का है। बॉन्ड खरीदेंगे पाँच साल से पहले पैसा नहीं निकाल सकते, पाँच साल के बाद ही आपको बॉन्ड के टाइम पूरा होने पर पैसा मिलेगा, पाँच वर्ष से पहले नहीं निकाल सकते। अब नया क्वेश्चन, बॉन्ड्स पर इंटरेस्ट रेट कितना है? इंटरेस्ट रेट पाँच परसेंट है, तो पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट है, बॉन्ड खरीद लीजिए और पाँच साल के बाद आपको वो पाँच परसेंट इंटरेस्ट के साथ में पैसा मिल जाएगा, वो capital गेन टैक्स से फ्री होगा। अब ये होता है कि क्या पाँच वर्ष बाद बॉन्ड जो से जो धनराशि मिलेगी वो capital गेन टैक्स से फ्री होगी? हाँ जी, बिल्कुल फ्री होगी। तो देखिए मित्रों, बड़ी ही इंपॉर्टेंट है, property खरीद ली, बेच दी, इतनी बात हो गई, लेकिन इन डेट्स के बारे में, इन फिगर्स के बारे में मोटी-मोटी जानकारी होना ज़रूरी है। आप अपने चार्टर अकाउंटेंट से, आप अपने एडवोकेट से इस संबंध में ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं, लेकिन इतनी जानकारी आपको ज़रूर होनी चाहिए कि सजगता होनी चाहिए कि जब मैं property बेच रहा हूँ तो अब इसका डिस्पोजल कैसे करना है, कब तक करना है, क्या टैक्स बनता है, कैसे टैक्स बचाना है, इन सब की जानकारी के साथ आप अपने कंसल्टेंट से अप्रोच करिए और उसका लाभ लीजिए। मुझे उम्मीद है कि आज की ये महत्वपूर्ण जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। नमस्कार।